हवे पौराणिक कथाओ पर आविए आपने जानिये छे के इलियड होमरे लख्यू अतू ठीक छे तेओ एक अंध व्यक्ति एता एमने लख्यू के चवध हजार गोडाओ हता पन कारण के आपने जानिये छे के एमने पोते गोडाओने जोया नहीं होय इटले आपने एमानी लईये छे के एमा कोई कृते अयतिहासिक कथाओ रचाती आती पन आजकाल बधा धार्मिक ग्रंथोंने उपदेश मानवा मा आवे छे तो शुँ आपने एमानी लईये के रामायन महाबारत मा पन वार्ताओ घडवा मा आवी छे अने एमने साहित्य मानवानी जग्याए उपदेश मानवू खोटू नथी? मैं क्यारे कोईने रामायाणने महाभारत ने उपदेश मानता नथी जोया केटला क्विभागो एमा पन छे? ना, ना, तेओं नथी मानी शकता, कारण के तेओं ब्रह्म्ती हेरान थी जशे कारण के माँ भारत मां बद्धा प्रकारना लोको छे श्रिष्ट लोको, खराब मां खराब लोको, एमनी वच्चे दरेक प्रकारना स्त्री पूरुशे मां छे एक लाक्ती पन वधू चरित्र छे, एने उपदेश केवरी ते मानी शकाए, तमें वार्ता केवानी वात करी हैती, हुन नथी जानतों के तमें यूथें ट्रूथ नी बाइलाइन जोई छे के नहीं, ग्रन्थों नी गंभीर ताती नहीं, गपशप करता मोज मा, कारण के गप गपशप मा थोड़ी हकीकत काडवा माटे पोतानी बुद्धीनों प्रयोक करयो, पण लोकोंने कायम अधिक रूत वातों थी वदारे गपशप पर भरोसो रहो, छे के नहीं, फक्त आजे नहीं, हमेशा थी जो के ए जोता आ गपशप थी सत्य आटलू बदलाई शके छे, के ते कायम माटे खोवाई जाए, तो शू तमने लागे छे, के ए चिंता जनक छे जू हो, फेला तो तमें पूछी रहा चो, के शू ते वास्तव माँ थहू तू के नहीं, बराबर ना, अमें कही रहा चिये, के तमें जे दलील आपी छे, ए वीज दलील आजकाल सामान्य रिते ए कहवा माटे उप्योग मा लेवा मा आवे छे, के जे इमारतो मुगलोय बनावी हती, ते वास्तव मां मुगल इमारतो नती जो के अहिया गपशपनो संपूर्णा रिते खोटो अर्थ निकड़े छे जूओ, जो तमें वधारे दक्षिनी तरफ जशो, तो त्यां लोको सवाल करे छे, के राम खरेखर जन्म्याता के नहीं, ठीक छे? ए बस खराब याद शक्तीनो प्रशना छे ज्यारे आखो, देश, हजारो वर्षो थी आविशे वाद करी रहो छे हवे समस्या ए छे, के तमें बोलेला शब्दो थी वधारे विश्वास लखेला शब्दो पर करो छो बदी समस्या त्यांच छे, पन तमारे समझू जोईये, क्या एक मौखिक संस्क्रूती छे आपने कायम वातो करीने लोको सूधी सउथी महत्व पुरूने वातो पहुचाडी छे तमें अने महत्व हीन मानी शको छो कारण के ते लखायलू न थी कोई पणे ने लखी शके छे, लोकोई हवे अने लखी लिदू छे तेक लिखीत शब्द छे, पण हवे कोई प्रश्न करे के राम हकिकत मा हता के नहीं एक जग्या है नहीं, आप पूरी संस्क्रूती मा जो बद्दाज लोको एकजवारता विशे वात करी राया होई थोड़ा गणा फर्क साते, तो आ बस बदा लोकोनी कल्पना नहोई शके मारा ख्याल थी, इल्यड नू उधारण आपता एमने पन आज वात कही आती के ट्रोई नू युद्ध थयू हतू, पन होमर नू एक एवू के चवध हजार घोड़ा त्यां हता, ते देखी ती रिते सत्य न थी कदाच ना, कदाच राम हता, पन जे बाकी नी हकिकत लखवामा आवे चे जुओ, आपने छेवटे भारतीय चे, आपने शुन्यनों आविशकार करियो चे आपनी पासे शुन्यने वापरवानी एक खास चूट चे, आपने एनी चूट लई रहा चे जुओ, जुओ, छसात अजार वर्ष पहला एक लाख लोको लड़या, के दस अजार लोको लड़या एना थी कोई फरक नथी पड़तो आ देश माँ वार्ताओने जे रिते कहवामा आवे चे, एमाँ तत्या नहीं, पन सत्या महत्व पुरुना चे तमें एक खास सत्या बाहर लावानो प्रायतन करो चे एक तत्या के एक लाख लोको लड़या, के दस अजार लोको लड़या, एना थी शूँ फरक पड़े चे आजे तमारे एक युदनो वैवर्ट मती करवानो, एस समाप्त थाई गयो चे तो महत्व पुरुना वस्तु ये चे, के हुँ एमाथी शूँ शिखो चूँ बराबर चे जो एक प्रश्ण होए, तो आपने एना विशे आगलवात करी शक्किया चे मारी द्रश्टी ए वात एमने पन कही, के जारे तमें धार्मिक ग्रंथों ने जुओ चो जेवी रिते तमें साहितिक ग्रंथ माती शिखो जुओ, एने धार्मिक ग्रंथ ना कहो, ये देशनो इतियास चे हाथो मानी लो, के तमें कोई बीजा साहितिक ग्रंथ ने जुओ चो तो तमें एमाथी कईक शिखो चो साहितिय अलग वस्तूचे, इतियास अलग चे साहितियक आल्पनिक होई शके पण इतियास हमेशा तर्क सभर रिते लखवामा आवेचे इटले ते हमेशा तमारा माटे काईक अर्थ धरावेच हुँ कहुचू के 6000 वर्ष पहला कोई मानस हतो के नही मनेश हुँ लेवा देवा, ज्यासुदी मारा आजना जीवन माईनू को योगदान अजना होई परन्तू जो इतियास लखवामा आवेचे, पण तेनी हकीकतोनू वर्णनस पस्ट नथी जुओ, हुँ एज कही रवाचू तथ्या आरिते छे मानी लो, 6000 वर्ष पेला, रामनी एक पत्नी हती, जैनू नाम सीता ना हतू तो मने शुँ तकलिफ होई शके अमें ए सवाल नाथी करी रहा, के एनू नाम सीता हतू के नही हुँ कउचू के बराबर छे, एना पिता नू नाम ए हतू के नही के-के बीजू आतू, तेओ अलग प्रकारना माना सता मने एना थी शुँ फरत पड़े तमें करी शको छो कई घटना क्यारे थाई, एना परपण तमें प्रश्ण करी शको छो पन हुँ ए पूछू चू के 6000 वर्ष जुना नाटक मा थोड़ी हेरा फेरी थाई गई, तो ए तमारी समस्या न थी समस्या फक्त ए छे के शुँ आपनी माटे एमा कैक छे साचू वात बस आच छे, तो प्रश्ण ए छे कि आ अदेश में आपने रामनी पूद तेओ कोई खूब सफ़ड व्यक्ति न आता जो तमें ध्यानती जुओ, तो तेओ सतत असा हाँ हाँ, आजे पन तेओ जमीन ना मुद्धे जजुमी रहाचे इटले तो तमें आ मुद्धे उठावे परन्तु आजनी वात न थी फक्त आजनी वात न थी पोताना जीवन ना प्रारम थीज तेओ सतत मुष्केली आने मुष्केली आने मुष्केली मा रहाचे जो राजा बनवो एमनो अधिकार हतो सत्तर अड़र वर्ष्णी उमरेत एमनो राज्या भीशेक थेओ एमने एक राजकुमारी साथे लगना करया अने एक बे वर्ष्माज एमने जंगल मा मुखली देवाया तेओ जंगल मा कई पिकनिक मनावान उता गया जेम घणी टेवी सीरियल्स मा देखाड़वा मा आवियू छे के राम अने सिता ये बदू करी रहाचे आ तो एम छे के एमने राज्य थी, सत्ता थी अने दरेक वस्तू थी बार फेकी देवामा आविया हाता आरी ते तो व्यक्ति तूटी पड़े पन तेओ तिया जवसी गया पन राम एक शंकाशील व्यक्ति पन हाता ज़ारे सिता येमने पासे आवे हा तो पहला येमने अगनी पर इक्षाप्ट पड़े है सिता त्या कुदी ने ना जाओ, पहला सिता नो अरण तो करी लेए जो, तमें बदलो चो तमें गटना क्रम बदली रहा चो पहला अपरण तो करी लेए, बराबर चे अवे, आ श्रीलंका ना लोको आवी ने अमनी पत्नी नू अपरण करी ने जता रहे चे छेटे, छेटे तेओ एक राजा चे जो कोई अमनी पत्नी ने उठावी ने 3000 किलोमीटर दक्षीन तरफ लई जाए चे ये जानवा माटे कोई GPS पन न तुके श्रीलंका चे क्या, बराबर ए समय एक राजा होवाने नाते, तेओ कोई स्थानिक समादान पन शोधी शक्ता हाता तेमनी साथे लगना करवा घणिस्त्रियो तैयार थाई शक्ती ती तेओ एक राजा चे, पन तेओ एमनी शोध मा निकड़े चे, मोटी सेना साथे नहीं, पस तेओ अने तेमना बाई, एक सामान्य मानस नी जेम जो एक व्यक्ती दक्षिन मां 3000 किलोमीटर चाली ने जाए, ए जान्या वगर के तेनी पत्नी क्या चे, जिवेपन छे के ने, के पची शूँ थाई तो ये तेना माटे घणू माहत वधर आवे चे, छे के नहीं नई तर कोई व्यक्ती एटलू अंतर श्या माटे का चे तेहो तेहां जाए चे, एना भूलो के तेहां एक तामिल सेना बनावे चे, पची युद्ध थाई चे, हजारों लोकोंने मारी नाखे चे, अन एक सुन्दर शेहर ने बाडी नाखे चे, पो तानी पत्नीने पाची लावी ने, साथे रेवा लागे चे एना पेला, तेहो एक वर्ष माटे हिमालाई पर प्राश्चित करवा जाए चे, तेमनो बाडी पूछे चे, कि तम्हें मगजतो नथी गुमावी ने, आ मानासे तमारी पत्नीने उठावी लिदी, औने तम्हें एना मृत्यू माटे प्राश्चित करी रहा चो, तेहो बोल् एक वर्ष माटे प्राश्चित करवा गया, पची तेह निराते वसे चे, औने तेमनी पत्नी गर्भवती थाए चे, तमार समझू जोई एक एक राजा नी पत्नी जारे गर्भवती थाए, तेहरे फक्त बाड़क विशे ना थी, तेह तेना सामराजे नो वन्शच चे, औने एमा बिजी गणी बदी वस्तुनो समावेश थाए चे, कोई सोनोग्राफी ना हती, एपण नो थी खबर के चोकरो चे, के चोकरी, के चोकराओ, के चोकरियो, पण पची एवी एक राजनितिक परिस्थिती उबी थेई, जया एमने एमनी पत्नी ने जंगल मा मोकली देवी तो आपने पहला चरंथी पन शरू करी शक्ये चे, जेमा सीता ने बचावेश पची, सीता ए पोता नी शुद्धता ना पूरावा आपवा माटे अगनी परिक्षा आपवी पड़ी हती, बराबर चे, जे थी बीजा लोको स्विकार करी शक्ये, कारण के राम ने ए वस्तु पोता ना घरमा राखू, जेना गर्भ मा कदाच बीजानू बाळा खवाई शक्ये चे, ए कारणे रामे सीता ने फरी थी जंगल मा मुख्ये चे, तो तमे आज असुरक्षा नी बाद करो चो, आखी कथा मा राम इच्छे चे, के एमनी प्रजा एमने प्रेम करे, ना ना, आ पुची रहे चो, का तो तमे एक ध्रित्राष्ट रहे चो चो, कोई पन कीमत पर मारोज पूत्र, तमे एक इवा व्यक्ती चो चो, जे देशना ना घरिकों ने पोता ना परिवार्थी उपर राखे चे, एमनी माटे फक्त एक स्त्री ना हाती, तेओ जयने एनी माटे भविश्य होई शके, जुओ, ये फक्त एक धोबी नी वात ना थी, इत अमारी भूल चे, तमे आ वातों नो शाब्दी कर्थ लए रहा चो, एक धोबी एक कयो, अहिया केवानो अर्थे चे, के सामान्या लोको आ कही रहा चे, सामान्या लोको नो राज्या पर्थी पूरुष साथे रही ना आवी चे, ते समय ना लोको आज कही रहा हाता, तो जो राजा एम कहे, कि मने के फरक नथी पड़तो तमें शुविचारो चो, हूँ मारी पत्नी ने प्रेम करूचू अने मारी साथे ज राकिश, तो ते एक सारो राजा के प्रशा सक ना होत, तो त नमन करूचू जोई है, इटला माटेज आपने एमनी सामें माथू ने ना लोको चे, तो एक व्यक्ती तरीके तमारी विवित प्रकार नी जवाबदारी होचे, एक राजा ना रूपमा अलग, तो एक मानस ना रूपमा, परिवार ना सभ्यना रूपमा तमारी अलग जवा एने एक गर्भवती ना रूपमा नथी जोई रहा, एने घणी जरूर्यातो हशे, अने एमने घणा वचनो आपेला शे, तो हवे तमे गवतम बुद्ध ना विरुद छो, तमे राम ना विरुद छो, दरेक ना, पन तमारे एने साच्चा संदर्भ मा समझू जोई है, के ज जो आस्त्री तेमना माटे महत्व ना धरावती होत, तो तेव तेनी माटे छेक श्रीलंका सुधी ना जात, युद्ध करीने तेने पाची ना लावती, तो एमने अंदर नी अहंकारनी भावना हाती, तमें के विरुद छो, तेव इचता तो अहंकार मां सो पत्नियों राख तेमनी माते शुम महत्व नाधतार आथ फर्म दे चली तेव ना सुधी एंदे क शो कर्मी अजिम भी न्ग महत्व द Kenny तमे थे इनमना मन्नी अंदर आप खराब इरादा ऊ के actu दो helpस आउ शब्दो वड़े तो आपने कई पंद कई शखेची जुओ, जान सुधी तमारी वाद चे तमें एज जानो चो जे तमें वाच्ची उचे तमें एमना जीवन विशे एना थी वदारे कई नथी जानता न तो हूँ न तो तमें वराबर तो तमें जे वाचियू, एमा एवू क्या ही नतू लख्यू के ते यो असुरक्षयानू बहुता क्या ही एवू पन नथी करू के ते यो ना ना बदीज जग्याए गणी स्पष्ट रिते कहवा मा आवियू छे हूँ तमने कऊचू, आजे एमनी पूजा एटला माटे करवा मा आवेचे कारण के भले जीवन मा एमनी सामे घणी मुश्केलियों आवी आ माना से कोई दिवस दुख प्रकट नथी करियू अन गमों नथी बतावियो, क्यारे क्रोधित नथी थया तेहो वैरागी पर नोता बनी गया तेमने संपूर्ण जीवनकार मा पोता ना दुख अने तकलिफों ने पोता ना रदैमा राकी ने पोता नो दरेक कर्तव्य निभावियू छे तेहो तेमनी प्रजा माटे सौथी उत्तम कारे करता रहा जो आने तामे अहंकार्णो दोश गणों छो तो जो आने तामे अहंकार्णों दोश गणों छो तो